जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो एडमिशन वाला पूरा का पूरा हमारा पोर्शन कंप्लीट हो चुका है। अब थोड़ा सा हम retirement और एडमिशन को, retirement और डेथ को भी पढ़ लेते हैं। लेकिन retirement और डेथ को पढ़ने से पहले ये ज़रा जो कंपैरिजन मैंने रखा है आपके सामने, इसको ज़रा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ हैं जो आप एडमिशन में ऑलरेडी पढ़कर आ रहे हैं, उसको हम retirement और डेथ में फिर से नहीं पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि अगर पढ़ाएँगे तो जस्ट वेस्ट ऑफ टाइम होगा और कुछ नहीं होगा। जैसे अगर हम देखिए यहाँ पे मैंने आपके लिए कंपैरिजन के लिए मैंने तीन चीज़ें बना रखी हैं, एडमिशन, retirement और डेथ। जब आप change in, uh, Profit Sharing Ratio की बात करोगे तो एडमिशन के बेटे मैंने कितने केस आपको बता रखे हैं, एडमिशन के मैंने एक से लेकर आपको पाँच केस बता रखे हैं, ठीक है। Retirement और डेथ की जब आप बात करोगे तो retirement और डेथ में ये आपका सेम है, मतलब न्यू Profit Sharing Ratio आपका retirement का और डेथ का क्या है, सेम है। और इसमें जो नंबर ऑफ केसेस हैं वो आपके थ्री हैं, ठीक है, वन टू थ्री। अभी पाँच मिनट बाद उसको मैं फिर से आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप एडमिशन की बात करोगे तो एडमिशन में आप एसआर पर काम करते हो, जबकि retirement और डेथ पर आप किस पे काम करते हो, आप जीआर पे काम करते हो, यानी यहाँ पर आप गेनिंग रेशियो पर काम करते हो, ठीक है। इतना बात समझ में आ गया। उसके बाद अगला पॉइंट आपका क्या है, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। तो जैसे आप एडमिशन में गुडविल का वैल्यूएशन करते थे, ठीक, ठीक उसी प्रकार आप retirement में भी और डेथ में भी आप क्या करोगे, वैल्यूएशन करोगे, यानी वही मेथड आप इस्तेमाल करोगे। Super profit method, average profit method, capitalisation profit method या फिर आपका super capitalisation profit method, same to same वही रहेगा। लेकिन हाँ, जर्नल एंट्री की अगर आप बात करोगे, जर्नल एंट्री में यहाँ पर चेंजेस आएगा, ठीक है। यहाँ पर आप किसको क्रेडिट करोगे, अगर ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पर गुडविल में आप सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को क्या करोगे, क्रेडिट करोगे, क्योंकि पैसा तो उन्हीं को देना है। और अगर हम इसकी बात करें, retirement और डेथ की बात करें, तो यहाँ पर जो पार्टनर आपका रिटायर हो रहा है या जिस पार्टनर की क्या हो रही है, डेथ हो रही है, उसको आप क्रेडिट करेंगे, ठीक है। उसको आप क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, क्योंकि उनको हमको पैसा देना है। फिर उसके बाद जब आप रीवैल्यूएशन की बात करोगे तो रीवैल्यूएशन जैसे आप एडमिशन में बनाते थे, ठीक उसी प्रकार से आप retirement और डेथ में बनाओगे। सेम वही चार नियम आपको जो मैंने बताए थे, increase in the value of assets.
और decrease in the value of liability, इसको आप क्रेडिट करोगे, और decrease in the value of assets और increase in the value of liability, इसको आप डेबिट करोगे। सेम रूल। और जो प्रॉफिट आएगा वो आप सारे पार्टनर में क्या कर दोगे, बांट दोगे, यानी ओल्ड पार्टनर में, या फिर आप अगर retirement की बात करोगे तो वहाँ फिर सारे पार्टनर में, या डेथ में बात करोगे तो वहाँ पे भी सारे पार्टनर में आप क्या कर दोगे, बांट दोगे। बात समझ में आ गई। उसके बाद अगला पॉइंट आता है आपका पार्टनर कैपिटल Account. तो आप जैसे पार्टनर कैपिटल Account बनाते थे सेम टू सेम वैसे बनाओगे। मतलब अगर कोई वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है तो जो जर्नल एंट्री आप एडमिशन में करते थे वही जर्नल एंट्री आप retirement और डेथ में करोगे। अगर कोई इन्वेस्टमेंट फ्लैक्चुएशन रिजर्व है तो सेम जैसे एडमिशन में करते थे वही आप एडमिशन retirement में करोगे। अगर कोई अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है या फिर अनडिस्ट्रीब्यूटेड कोई लॉस है तो सेम जैसे एडमिशन में करते थे वही retirement और डेथ में करोगे। और साथ ही साथ पार्टनर का जो बैलेंस है, पार्टनर कैपिटल Account है जो आपका, क्या है, पार्टनर कैपिटल Account का बैलेंस जो है, जैसे आप वहाँ पोस्ट करते थे सेम टू सेम आप वहाँ पे पोस्ट करोगे, कोई परिवर्तन नहीं होगा। कोई अगर रीवैल्यूएशन का बैलेंस है, अगर कोई किसका बैलेंस है आपका, रीवैल्यूएशन का बैलेंस है, अगर प्रॉफिट है तो आप उसे क्रेडिट साइड भेजोगे, और अगर कोई लॉस है तो उसे आप किस साइड भेजोगे, डेबिट साइड भेजोगे। यानी जैसे आप एडमिशन में आप पार्टनर कैपिटल Account बनाते थे ठीक उसी प्रकार से आप अपने retirement और आप अपने डेथ में उसे क्या करोगे, प्रिपेयर करोगे। Is that clear? बस थोड़ा सा अंतर क्या है, थोड़ा सा अंतर है आपके एडजस्टमेंट में, क्योंकि adjustment of partner capital admission की अगर आप बात करते थे तो वहां पे आप दो तरीके से एडजस्टमेंट करते थे। एक होता था आपका न्यू पार्टनर के बेस पे, इसके बेस पे आपका न्यू पार्टनर के बेस पे, और यहाँ पे क्या होता था आपका ओल्ड पार्टनर के बेस पर। ठीक है भैया, एडमिशन में आप न्यू पार्टनर का बेस ले लेते थे और ओल्ड पार्टनर का बेस ले लेते थे। लेकिन अगर आप डेथ की बात करोगे या किसकी बात करोगे, retirement की बात करोगे, तो यहाँ पे तो न्यू का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यहाँ पे कॉन्सेप्ट किसका होगा, सिर्फ और सिर्फ जो रिमेनिंग पार्टनर बच गए हैं। यानी यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट रहेगा वो फिर आपका न्यू Profit Sharing Ratio के बेस पर रहेगा। किस पे रहेगा आपका, न्यू Profit Sharing Ratio के बेस पर हम अपने पार्टनर कैपिटल को क्या करेंगे, एडजस्ट करेंगे। और बैलेंस शीट की अगर बात करें तो जैसे एडमिशन में बनती थी वैसे retirement में बनेगी, और वैसे क्या बनेगी आपकी, डेथ में बनेगी। क्लियर हो गया पॉइंट। अच्छा, एक पॉइंट और है, ध्यान से समझो। यहाँ पे जब आप retirement की बात करोगे तो retirement में आपको एक सेपरेट Account बनाना पड़ेगा, और वो सेपरेट Account का नाम क्या है आपका, retirement या retire partner loan account, retire partner loan account, ठीक है। ये रिटायर, रिटायर, retirement में आपको बनाना पड़ेगा। और अगर आपकी डेथ की बात करोगे तो डेथ में आपका एग्जीक्यूटर, ठीक है, एग्जीक्यूटर पार्टनर Account, ठीक है। ये थोड़ा सा खाली परिवर्तन है, एडमिशन में कोई भी ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं है। यानी जैसे क्या होता है कि कभी-कभी जो रिटायर पार्टनर होते हैं उनका जो बैलेंस होता है हम उन्हें पूरा का पूरा ना पे करके कुछ अपने पास होल्ड कर लेते हैं और बाद में उनको हम विद द इंटरेस्ट पे करते हैं। तो जब हम उनको विद द इंटरेस्ट पे करते हैं तो उसी को हम रिटायर पार्टनर लोन Account के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ट्रीट करते हैं। और डेथ में आप एग्जीक्यूटर यानी जो आपका रिप्रेजेंटेटिव है, जो आपका लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, उसके लिए हम एक Account सेपरेट ओपन करते हैं जिसका नाम क्या है आपका एग्जीक्यूटर पार्टनर Account. बस यही अंतर है। तो ये बेसिक अंतर हैं आपके एडमिशन, retirement और डेथ को लेकर। अभी हम डिसोल्यूशन की चर्चा नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के हम लोग अब retirement और डेथ वाले कॉन्सेप्ट को क्या करते हैं, समझते हैं। क्या-क्या कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं, एक बार इस पे नज़र हम ज़रूर देख लेते हैं और क्या-क्या जो पढ़ चुके हैं उसको हम फिर से आपको नहीं पढ़ाने वाले हैं। जैसे सबसे पहले हम आपको गुडविल का वैल्यूएशन नहीं सिखाएँगे, लेकिन हाँ गुडविल की जर्नल एंट्री ज़रूर सिखाएँगे। हम आपको रीवैल्यूएशन नहीं सिखाएँगे क्योंकि रीवैल्यूएशन ऑलरेडी हम कर चुके हैं। पार्टनर कैपिटल Account हम आपको बनाना नहीं सिखाएँगे क्योंकि हम उसे बनवा चुके हैं, लेकिन पार्टनर के साथ जो आपका रिटायरमेंट पार्टनर लोन वाला है वो हम आपको ज़रूर बताएँगे, एग्जीक्यूटर वाला भी हम आपको ज़रूर बताएँगे, ठीक है। साथ ही साथ आपका यहाँ पे जो कैपिटल एडजस्टमेंट था न्यू पार्टनर के बेस पे वो हम आपको ज़रूर बताएँगे, ठीक है। लेकिन हाँ, अब आप कहोगे सर बैलेंस शीट बता दो, तो बैलेंस शीट बेटा हम आपको नहीं बताएँगे, लेकिन बैलेंस शीट के क्वेश्चन हम आपको ज़रूर लगवाएँगे। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व नहीं बताएँगे, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व नहीं बताएँगे, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट का ट्रीटमेंट नहीं बताएँगे क्योंकि ये ऑलरेडी आपको हम बता चुके हैं। अगर आपको पढ़ना है तो आप हमारे जो प्रीवियस के लेक्चर हैं उनसे आप जाके इसको क्या कर सकते हो, पढ़ सकते हो। क्लियर हो गया? तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं new profit sharing ratio of retire partner. देखो ज़रा जल्दी से, तो दस मिनट से ज़्यादा इसमें समय नहीं लगेगा। आइए फटाफट इसको क्या कर लेते हैं हम लोग देख लेते हैं। देखिए बेटा, अच्छा मैंने आपसे कहा कि जब आप न्यू पीएसआर की बात करोगे, चाहे वो retirement की बात करोगे, चाहे आप किसकी बात करोगे, डेथ की बात करोगे, सब में आपका क्या रहेगा, सेम ही रहेगा। दोनों में आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा। जैसे जब हम केस नंबर वन की बात करते हैं तो केस नंबर वन में ये कहा जाता है कि no information is a given, no information.
is given. तो नो इंफॉर्मेशन इज गिवन का कॉन्सेप्ट क्या है? जैसे मान लीजिए कि आपके पास तीन पार्टनर हैं, तीन क्या चार पार्टनर हैं, ठीक है। अब चार पार्टनर में से किसी एक पार्ट, कोई एक पार्टनर क्या हो गया, रिटायर हो गया। अब इनका पीएसआर मान लीजिए तीन दो तीन एक है, ठीक है। अब मान लीजिए ए पार्टनर आपका क्या हो गया, रिटायर हो गया। तो अब सवाल ये उठता है कि अगर ए रिटायर हुआ तो न्यू Profit Sharing Ratio हम किसका निकालेंगे? अगर ए रिटायर हुआ है तो हम न्यू Profit Sharing Ratio किसका निकालेंगे? अरे भाई जो बचेगा उसी का तो निकालेंगे। तो बचा कौन है आपका? भाई बचे हमारे पास तीन हैं जिनका नाम क्या है, बी, सी और डी। कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है, तो जो इनका ओल्ड रेशियो है now become the new ratio. Old ratio इनका क्या था, टू थ्री वन, ये इनका न्यू रेशियो हो जाएगा। क्लियर हो गया। अच्छा, अभी तो बी रिटायर, ए रिटायर हुआ, मान लीजिए बी की डेथ हो जाए, बी की क्या हो जाए, डेथ हो जाए। तो अगर बी की डेथ हुई तो इस केस में हम न्यू Profit Sharing Ratio किसका निकालेंगे, जो रिमेनिंग पार्टनर हैं। तो रिमेनिंग पार्टनर कौन है, सी और डी, और इनका Profit Sharing Ratio क्या आ जाएगा आपका, थ्री इज टू वन आ जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया भैया। तो रिटायरमेंट में भी जैसे हम सॉल्व करते थे ठीक उसी प्रकार आप किसमें सॉल्व करेंगे, आपका डेथ में भी हम वही सॉल्व करेंगे, यानी सेम वही रहेगा, सेम वही पैटर्न है, कोई भी चेंज नहीं है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर साथ ही साथ आप एक चीज़ और देख लीजिए, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जब आप, अ, रिटायरमेंट और डेथ की बात करोगे तो यहाँ पे आपको किसका सहारा लेना पड़ेगा, जीआर का सहारा लेना पड़ेगा। जीआर यानी आपका गेनिंग रेशियो का सहारा लेना पड़ेगा। तो जब आप जीआर की बात करते हो तो जीआर मतलब आपका गेनिंग रेशियो। तो गेनिंग रेशियो का जो हमारा एक फॉर्मूला होता है जिसे हम कहते हैं new ratio minus old ratio. कुछ बच्चे कहते हैं sir old ratio minus new ratio. देखिए एक चीज़ जानिए बेटा, आप ऐसे समझो गेनिंग का मतलब कि आप पहले दो कमाते थे, अब आप चार कमा रहे हैं, तो नए में से पुराना घटाओगे कि पुराने में से नया घटाओगे? नए में से पुराना घटाओगे तभी तो पता चलेगा कि कितना गेन किया हमने। क्लियर हो गया? ठीक है। तो गेनिंग रेशियो कब कैलकुलेट किया जाएगा? In case of the admission, in case of the retirement, in case of the death. तो अगर हम पहले वाले केस की बात करें जहां पे ए रिटायर हो रहा है, तो यहां पर आपके पार्टनर कितने बचे, बी, सी और डी। तो बी सी डी का हमें सबसे पहले न्यू रेशियो चाहिए। तो हमारा न्यू रेशियो क्या है बी का, टू अपॉन सिक्स। यहाँ पे क्या लिख देंगे हम, टू अपॉन सिक्स। यहाँ पे क्या लिख देंगे, थ्री अपॉन सिक्स, और यहाँ पे क्या लिख देंगे, वन अपॉन सिक्स। अब इनका ओल्ड रेशियो क्या होगा, टू अपॉन देखिए ज़रा कितना था, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, आठ और एक नौ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका नौ, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन नाइन, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन अपॉन नाइन। अब आपको क्या लेना है, एलसीएम लेना है, एलसीएम ले लीजिए, कितना आएगा सिक्स और नाइन, थ्री से काटेंगे यहाँ पे कितना आ जाएगा टू, यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री, फिर थ्री से काट दीजिए टू और यहाँ पे वन, फिर यहाँ पे टू हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा नौ, और नौ गुणे दो करेंगे कितना आ जाएगा बेटा आपका अठारह, यानी हमारा एलसीएम कितना आ गया आपका एटीन। अब नीचे वाले से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा थ्री, और थ्री को टू से इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका सिक्स माइनस, फिर उसके बाद यहाँ पे डिवाइड करेंगे दो, और दो का यहाँ पे दो से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा चार, यानी यहाँ पे आ जाएगा टू अपॉन एटीन। आ गया कि नहीं आ गया? ठीक उसी प्रकार अब इसका एलसीएम उठाइए अठारह, यहाँ पे तीन, यहाँ पे कितना आ जाएगा नौ, यहाँ पे दो और यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका छः, यानी थ्री अपॉन एटीन। और फिर उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका एटीन, यहाँ पे क्या हो जाएगा एटीन, थ्री माइनस टू यानी वन अपॉन एटीन। लीजिए आपका जी आर क्या हो गया आपके सामने निकल कर आ गया। तो जी आर यानी आपका गेनिंग रेशियो आपके सामने आ गया, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो पहला केस आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब दूसरे केस की बात करते हैं हम, केस नंबर टू की बात करते हैं। कभी-कभी क्या होता है, ध्यान दीजिए, केस नंबर टू, कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारे रिटायर पार्टनर होते हैं या जो हमारे डेथ पार्टनर हैं, उनका जो शेयर होता है वो रिमेनिंग पार्टनर इक्वल रेशियो में बाय कर लेते हैं या इक्वल रेशियो में टेक ओवर कर लेते हैं। ये आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, ठीक है। अगर आप नोट नहीं कर रहे हैं तो मैं आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि बेटा आप नोट करते रहिए, क्योंकि अगर आप नोट नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब आपसे बड़ा लापरवाह इंसान कोई नहीं है, ये आप जानिए। अब आगे मेरे से मुझ कुछ मत बुलवाइए, बस आप इतना जान लीजिए कि आप लापरवाही कर रहे हैं। ध्यान दीजिए, जो आपके रिटायर पार्टनर हैं, जो आप क्या, जो आपके क्या हैं बेटा, रिटायर पार्टनर हैं, या जो आपके डेथ पार्टनर हैं, इनका जो शेयर है, इनका जो क्या है आपका शेयर है, ये शेयर क्या किया गया है कि जो रिमेनिंग पार्टनर हैं, रिमेनिंग मतलब कौन, जो आपके बचे हुए पार्टनर हैं, जो आपके क्या है रिमेनिंग पार्टनर हैं, वो क्या करते हैं कि इस शेयर को टेक ओवर कर लेते हैं। इस शेयर को क्या कर ले रहे हैं, टेक ओवर कर ले रहे हैं, take over in equal equal portion.
In equally equally portion. ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गया इतना। अब इसी बेस पे हम एक क्वेश्चन को क्या कर लेते हैं, समझ लेते हैं। कैसे, समझो ध्यान से। जैसे मान लीजिए अभी उन्हीं पुराने पार्टनर को उठाते हैं। कितने पार्टनर थे आपके पास? चार पार्टनर थे, ए बी सी और डी, और इनका पीएसआर कितना था? थ्री टू थ्री वन, ये इनका पीएसआर था। अब मान लीजिए ए रिटायर हो गया या ए की क्या हो गई, डेथ हो गई। ठीक है, आर मतलब रिटायर, डी मतलब डेथ। तो ए का हिस्सा है कितना, ए का शेयर है कितना? आप कहोगे सर थ्री अपॉन नाइन। अब इसका शेयर क्या किया गया, रिमेनिंग पार्टनर। तो रिमेनिंग पार्टनर के नाम पे आपके सामने कितने हैं, बी हैं, सी हैं और डी हैं। इन्होंने क्या किया कि इसको इक्वल इक्वल पोर्शन में टेक ओवर कर लिया। तो इक्वल इक्वल में ये नहीं कंफर्म है कि कितना एक कर दिया, बस इतना कंफर्म है कि सर बराबर बराबर। तो बराबर का मतलब है एक रुपया तुमने ले लिया, एक तुमने ले लिया, एक तुमने ले लिया। ये मैं बोल सकता हूं कि नहीं बोल सकता? तो अगर मैं ओवरऑल शेयर की बात करूं तो बी ने कितना टेक ओवर किया, वन अपॉन थ्री। सी ने कितना ओवर टेक ओवर किया, वन अपॉन थ्री। डी ने कितना टेक ओवर किया, वन अपॉन थ्री। आप ये कहोगे कि ए का हिस्सा कितना था, थ्री अपॉन नाइन। ध्यान से सुनो जो मैं शब्द कह रहा हूं। ए का हिस्सा कितना था, थ्री अपॉन नाइन। इसको बी ने टेक ओवर किया वन अपॉन थ्री के फॉर्म में, यानी three upon nine into one upon three के फॉर्म में। तो कितना आ जाएगा बेटा यहां पे, twenty seven, three upon twenty seven. ये किसने टेक ओवर किया, बी ने टेक ओवर किया। ठीक उसी प्रकार अगर मैं सी की बात करूंगा, ठीक है, ठीक है, तो अगर मैं किसकी बात करूंगा आपका आ, सी की जब बात करूंगा तो सी का हिस्सा कितना, पहले देखिए जरा सी सी कितना टेक ओवर किया है ए का, ध्यान दीजिए। ए का हिस्सा कितना था, थ्री अपॉन नाइन, और इसने कैसे टेक ओवर किया है, वन अपॉन थ्री, तो कितना आ जाएगा, थ्री अपॉन ट्वेंटी सेवन। ठीक उसी प्रकार डी की बात करेंगे, ए का हिस्सा कितना था, ए का हिस्सा कितना था, थ्री अपॉन नाइन, और किस फॉर्म में थ्री किया, वन अपॉन थ्री के फॉर्म में लिया, तो कितना आ जाएगा, थ्री अपॉन ट्वेंटी सेवन। अब सिंपल सा कैलकुलेशन, क्या सर न्यू रेशियो निकालना है आपको, आपको क्या निकालना है, न्यू रेशियो। तो भाई एक बात बताओ, जो आपका पुराना था, आपका पुराना कितना था सर, किसका निकालेंगे न्यू Profit Sharing Ratio, बचे हुए का ना, तो बचे हुए मतलब बी, तो बी का पुराना हिस्सा क्या था आपका, टू अपॉन नाइन, और इसने ए से कितना और कितना टेक ओवर कर लिया, थ्री अपॉन ट्वेंटी सेवन। क्या मैंने अगर उसका हिस्सा जोड़ दिया तो क्या मेरा बी का न्यू रेशियो आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आ जाएगा। ठीक उसी प्रकार अगर मैं सी की बात करूंगा तो सी का ओल्ड रेशियो क्या है, one upon, three upon nine, three upon nine, और, अ, ए का कितना टेक ओवर किया, थ्री अपॉन ट्वेंटी सेवन, और डी की अगर बात करूंगा तो one upon nine plus three upon twenty seven. अब एलसीएम उठाइए, एलसीएम यहाँ पे कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन, और यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री, आ, फिर सिक्स प्लस थ्री यानी नाइन अपॉन ट्वेंटी सेवन। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे twenty seven, nine plus three यानी ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी सेवन, और अगर इसकी बात करेंगे तो यहाँ पे भी twenty seven, three plus three यानी नाइन अपॉन ट्वेंटी सेवन। ठीक है, अब आप इनको सिंप्लीफाई करो, आ, तीन के टेबल से आप इसको डिवाइड कर सकते हो, तो आ जाएगा तीन, आ, तीन चार तीन करके आ जाएगा अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो। ठीक है, तो न्यू Profit Sharing Ratio कितना आ गया, नाइन ट्वेल्व नाइन, इसका बी सी डी का। ठीक है भैया। अच्छा, अगर इनका मुझे जी आर निकालना पड़े, अगर मुझे इनका क्या निकालना पड़े, जी आर, तो एक बात बताओ जी आर कितना होगा भैया? जितना गेन किए हो, गेन कितना किए हो, इक्वल इक्वल ना, तो गेनिंग भी कितना होगा, वन वन ही तो होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा क्या लगाओ, दिमाग लगाओ, वन वन ही तो होगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? चलिए, तो ये था हमारा केस नंबर टू। नोट डाउन। फिर से, अच्छा यहाँ पे छः होगा, नौ होगा, यहाँ पे मैंने वो बाई मिस्टेक कर दिया है, यहाँ पे छः होगा। ठीक है, ठीक है भैया, यहाँ पे छः होगा, यहाँ पे छः होगा, ठीक है, जहाँ पे नौ था वहाँ पे छः होगा डी का। ठीक, चलो आप देखेंगे आगे। अब केस नंबर थ्री की बात करते हैं। ठीक है, केस थ्री, देखिए केस थ्री क्या कहता है, ध्यान से समझिएगा।
केस थ्री कहता क्या है कि जो आपके रिटायर पार्टनर हैं या जो आपके डेथ पार्टनर हैं, इनका जो शेयर है भाई, इनका जो क्या है, शेयर है, इस शेयर को फिर से क्या किया गया है, टेक ओवर कर लिया गया। इसको फिर से क्या कर लिया गया, टेक ओवर कर लिया गया। और टेक ओवर कैसे किया गया है, ध्यान दीजिएगा, in specific ratio, in specific ratio मतलब क्या, एक निश्चित अनुपात में टेक ओवर कर लिया गया। तो अगर निश्चित अनुपात में टेक ओवर कर लिया गया तब तो कोनो टेंशन ही नहीं है, सीधा क्या करेंगे, जोड़ देंगे। सीधा क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। कोई कहानी का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है इसमें, कुछ समझना ही नहीं है। समझ में आ गया बेटा? लेकिन ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, यहाँ पे जो आपके स्पेसिफिक रेशियो हैं, कभी-कभी क्या होते हैं कि थोड़े से परिवर्तित कर दिए जाते हैं। कभी-कभी आपको ऐसे दिया जाएगा, थ्री अपॉन सिक्स का फॉर्म दिया जाएगा, ठीक है। कैसे दिया जाएगा, थ्री अपॉन सिक्स का फॉर्म दिया जाएगा या फिर टू अपॉन सिक्स का फॉर्म दिया जाएगा, ऐसे करके दिया जाएगा, ठीक है। या कभी-कभी आपको ऐसे दे दिया जाएगा कि भैया थ्री इस टू टू के रेशियो में टेक ओवर कर लिया, ठीक है, ऐसे दे दिया जाएगा, समझे आप। या फिर आपको एक और कॉन्सेप्ट फ्रॉम और इज का दे देगा, फ्रॉम और किसका दे देगा, इज का दे देगा, फ्रॉम दे देगा या फिर कहेगा इज दे देगा। ये लाइन रहेगी, बहुत महीन सा पॉइंट है और इसी पॉइंट पे पूरा गेम चेंज हो जाता है। ध्यान से सुनिएगा। अगर इस तरीके से टेक ओवर किया गया है, अगर इस तरीके से क्या किया गया है, टेक ओवर किया गया है, तो आप सीधा क्या करिए, ऐड करिए, कोई चेंज नहीं करना, कुछ नहीं करना, कोई दिमाग नहीं लगाना, सीधा क्या करना है, ऐड करना है। और अगर इस तरीके से दिया है थ्री इस टू टू के रेशियो में, तो पहले आपका सबसे पहला स्टेप होगा कि आप मल्टीप्लाई करेंगे। आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे, ठीक है भैया। इसको नोट कर लीजिए, बहुत ध्यान से नोट कर लीजिए इसको। पहले मल्टीप्लाई करेंगे और फिर मल्टीप्लाई करने के बाद फिर से क्या करेंगे, जोड़ेंगे। अगर आपको याद हो तो आप एडमिशन में ये करके आ चुके हो। वहाँ पे बस हम जोड़ते नहीं थे, बल्कि वहाँ पे हम क्या करते थे, घटाते थे, बाकी मल्टीप्लाई सेम था, मल्टीप्लाई वाला कॉन्सेप्ट सेम सेम था, बस एडमिशन में हम घटा देते थे। retirement और डेथ में हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। और अगर फ्रॉम है, अगर फ्रॉम है तो फ्रॉम में फिर सीधा क्या करिए, ऐड कर दीजिए। फ्रॉम है तो सीधा फिर क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। और अगर गलती से इज दे दे या फिर टू दे दे तो फिर से क्या करिए, मल्टीप्लाई करिए और फिर क्या करिए, ऐड करिए। मल्टीप्लाई करिए या फिर क्या करिए आप, ऐड करिए। ये बेसिक चीज़ पकड़ लीजिए बेटा, आपका ये जो से, क्या कहते हैं न्यू Profit Sharing Ratio है ना, यकीन मानना जीवन में कभी गलत नहीं होगा। समझ में आ गया बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक है, चलिए। अब क्या होता है कि कुछ बच्चे आ, नोट करते करते पेना वना खाने लगते हैं। खाना खा के आओ यार, पेन खाने का क्या कॉन्सेप्ट है। चलिए, अच्छा ये एक साइन भी है कि अगर आपको सारी चीज़ें जब समझ में आने लगती है तो आप कुछ ऐसी उटपटान वाली हरकत करने लगते हो। तो अगर आप कुछ ऐसी उटपटान हरकत कर रहे हो तो इसका मतलब आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, मतलब आप अपने अंधेरे से उजाले की तरफ बढ़ चुके हो। चलिए अच्छी बात है। चलिए अभी हम ये क्या कहते हैं स्पेसिफिक रेशियो वाला कॉन्सेप्ट देखते हैं, जिसमें ये स्पेसिफिक फॉर्म में दिया गया है। ठीक है, जैसे सपोज करिए, आइए देखते हैं बेटा, जैसे लिखा है कि आपके A B C D partner हैं, इनका पीएसआर है आपका फाइव फाइव, तो यार तेरी देवी हुआ पड़ा है। चलो फाइव थ्री टू, एक हटाओ यार, ठीक है, फाइव थ्री टू। अब इस बार बी को रिटायर करते हैं, बी रिटायर, ठीक है, बी क्या हो गया, रिटायर हो गया। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रिमेनिंग बचे कौन, रिमेनिंग बचे कौन, रिमेनिंग पार्टनर बचे सर ए और सी। तो जो होना इन्हीं के साथ होना है, ठीक है, जो होना है किसके साथ होना है, इन्हीं के साथ होना है, क्योंकि ए तो निकल लिया, सॉरी बी निकल लिया। अब क्वेश्चन क्या कहता है कि जो बी का शेयर है, जो किसका शेयर है, बी का शेयर है, वो रिमेनिंग पार्टनर ने टू अपॉन टेन और वन अपॉन टेन के फॉर्म में टेक ओवर कर लिया। बी ने कैसे, ए ने कैसे टेक ओवर किया, टू अपॉन टेन के फॉर्म में, और सी ने कैसे टेक ओवर किया, वन अपॉन टेन के फॉर्म में। यानी देखो कौन सा केस टकरा रहा है, ये वाला ना, ये वाला टकरा रहा है कि नहीं टकरा रहा है। तो मैंने क्या कहा कि अगर इस तरीके से दिया रहे तो सीधा क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। यानी जब आप ए का रेशियो निकालोगे तो ए का रेशियो क्या है, फाइव अपॉन टेन ना, और ये बी का शेयर कैसे ले चुका है, टेन अपॉन टेन, तो आपका टू अपॉन टेन, तो सीधा आंसर आपका क्या आ जाएगा, सेवन अपॉन टेन। और अगर सी का निकालोगे तो सी का कितना है, two upon ten plus one upon ten, और यहाँ पे क्या आ गया, थ्री अपॉन टेन, सीधा।
समझ में आ गया बेटा? इसको हम लोग क्या कहते हैं, स्पेसिफिक रेशियो वाला कॉन्सेप्ट। ठीक है भैया। अब अगला पो-, अगला पोर्शन देखते हैं। अच्छा, जीआर कैसे निकालेंगे? वही सेम, वही ओल्ड रे-, न्यू रेशियो माइनस क्या आपका ओल्ड रेशियो। और मैं आपको कमाल की बात बताऊं, ये जो टेक ओवर किया है ना, यही आपका गेनिंग रेशियो भी है, यही आपका गेनिंग रेशियो है, दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। तो अब ये वाला पोर्शन हमारा कंप्लीट। अब ज़रा ये वाला देखते हैं, इस टू वाला, इस टू वाला, ठीक है। देखो, अच्छा ये जो दो बिंदी दिख रही है ना, मैं बार बार इस टू बोल रहा हूँ, ये जो दो बिंदी आपको दिख रही है, इसी दो बिंदी का नाम ही क्या है, इज टू है। और यहाँ पे भी मैंने क्या कहा था, इज टू, क्या कहा था, इज टू। या तो वो आपको बिंदी लगा के दे देगा, और अगर नहीं लगाएगा तो लिख कर दे देगा, है ना। अगर नहीं लगाएगा तो लिख देगा, और अगर लगा देगा तो नहीं लिखेगा। लेकिन आंसर वह क्या है, सेम ही तो रहेगा। पहले क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, फिर क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे, जोड़ देंगे, समझे। आओ चलो ये वाला देखो क्वेश्चन कहता क्या है कि ए बी सी, ठीक है, इस बार किसको रिटायर करें, चलो सी को। रेशियो क्या है, फाइव थ्री टू। क्वेश्चन कहता है कि सी रिटायर हो गया, सी क्या हो गया भैया, रिटायर हो गया। और अगर सी रिटायर हुआ है तो सीधी सी बात है, रिमेनिंग बचा कौन, रिमेनिंग बचा कौन सर, ए और बी। और ए और बी ने कहा क्या कि जो सी का हिस्सा है, जो क्या है बेटा, सी का हिस्सा है, हम उसको टू इज टू थ्री के फॉर्म में टेक ओवर करेंगे। सी का जो हिस्सा है, सी का जो हिस्सा है उसको हम टू इज टू थ्री के फॉर्म में क्या करेंगे, टेक ओवर करेंगे। सबसे पहले मैंने क्या बताया, पहले गुणा करो, फिर क्या करो, मल्टीप्लाई ऐड करो। यानी सबसे पहले ये बताओ सी का हिस्सा है कितना, सर टू अपॉन टेन। इसको ए ने भी लिया है और बी ने भी लिया है। तो ए ने कैसे लिया, टू अपॉन थ्री के फॉर्म में, बी ने कैसे लिया, थ्री अपॉन, माफ करिएगा फाइव है, ठीक है, और यहाँ पे क्या थ्री अपॉन फाइव के फॉर्म में। यानी आप सबसे पहले इनका क्या कराओ, क्रॉस कनेक्शन कराओ, इनका टाँका भिड़ाओ। कुछ बच्चे बड़ा मुस्कुरा दिए, क्या हाँ सर आप तो मेरी बात कर रहे हो, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, इनकी बात कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या आएगा, फोर अपॉन फिफ्टी, यहाँ पे क्या आएगा आपका, Two upon ten into three upon five यानी फाइव अपॉन फिफ्टी, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिक्स अपॉन फिफ्टी। तो इसका मतलब क्या, देखो गुणा हो गया, पहला स्टेप हमारा खत्म, पहला स्टेप हमारा क्या हो गया, खत्म। अब क्या करें सर, अब सीधा जोड़ दीजिए, यानी ए का रेशियो क्या था, फाइव अपॉन टेन था, और सी जो रिटायर हुआ है उसका हिस्सा आपने कैसे लिया है, फोर अपॉन फिफ्टी में लिया है। बी का बात करेंगे तो बी का क्या है, थ्री अपॉन टेन, और कैसे आपने इसका टेक ओवर किया है, सिक्स अपॉन फिफ्टी। एलसीएम कितना आएगा, मेरे ख्याल से फिफ्टी ही आएगा। यहाँ पे five, five into five into twenty five, और यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर, यानी ट्वेंटी नाइन अपॉन फिफ्टी। यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा फिफ्टी, और यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव, फिफ्टीन प्लस सिक्स, यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन फिफ्टी। लीजिए बताइए, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है। और गेनिंग रेशियो क्या होगा, जो आपने टेक ओवर किया है, और टेक ओवर क्या किया है, ये रहा, ये रहा गेनिंग रेशियो, यानी four upon six, four is to six. ठीक है बेटा, समझ में आ गया। तो ये आपका न्यू Profit Sharing Ratio यहीं पे क्या होता है आपका समाप्त। हाँ, इस टू वाला अगर वैसे दे दे तो कर लोगे ना, पहले क्या करेंगे, पहले गुड़ा, फिर क्या करेंगे, पहले क्या करेंगे, पहले टाँका भिड़ाएँगे, फिर जोड़ेंगे, है ना। मतलब पहले लव मैरिज, पहले लव होगा फिर मैरिज होगी, और यहाँ पे सीधा क्या हो रहा है, अरेंज हो रहा है। चलिए, अच्छा, लव मैरिज से याद आया, एक ठो शायरी है कि मोहब्बत उन्हीं से होती है जिनका नसीब में लिखना नहीं होता। ठीक है, मोहब्बत उनसे बड़ी खतरनाक होती है जो हमारी नसीब में लिखे नहीं होते। चलिए आगे देखते हैं। कुछ नालायक पैसा दे रहे हैं हमको, हैं? है का अपनी तरह समझे हो क्या? चलो आओ देखो, चलेंगे बेटा। तो ये आपका क्या हो गया, ये पहला पोर्शन हमारा क्या हो गया यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब देखिए अगला जो आपका टॉपिक है वो है आपका क्या, देखो जीआर हमारा हो गया, न्यू पीएसआर भी हो गया। अब गुडविल का वैल्यूएशन ऑलरेडी हम कर चुके हैं, लेकिन अब जर्नल एंट्री बाकी है। इसकी बाकी है जर्नल एंट्री। हेडिंग डालिए जरा, journal entry in case of journal entry of goodwill in case of admission, sorry in case of the retirement and death. Retirement and death.
तो ध्यान से देखो बेटा, जो गुडविल होगी, journal entry of goodwill in case of retirement and death. अच्छा ध्यान से सुनिएगा, जो पार्टनर रिटायर हो रहा है या जिस पार्टनर की डेथ हो रही है, इसका मतलब इसको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। अब आप कहोगे कि सर हम मर गए तो हमको लॉस हो गया। अरे आपको फ्यूचर लॉस होगा भाई, आप निपट लिए उसका फायदा आप किसको मिलेगा? अब उसका फायदा किसको मिलेगा? रिमेनिंग पार्टनर को। क्योंकि पहले जब आप थे तो आप प्रॉफिट में हिस्सा ले रहे थे, अब आप नहीं हैं तो प्रॉफिट किसका होगा? जो बचे हुए पार्टनर हैं ना। और आपको मैंने बता रखा है कि जिस भी पार्टनर को लॉस होगा उसी को कंपनसेट किया जाएगा। ये कहानी मैंने आपको एडमिशन में भी समझाई थी कि जब नया पार्टनर एडमिट होता है तो नए पार्टनर के एडमिट होने के वजह से जो पुराने पार्टनर होते हैं उनको लॉस होता है। इसी वजह से वो क्या करते हैं, पैसा लेते हैं गुडविल का, पैसा क्या करते हैं, लेते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो जा रहा है या जो जा चुका है, जा रहा है मतलब रिटायर हो रहा है, और जो जा चुका है मतलब गया। अब तो राम जाने स्वर्ग है नरक है, हम के जहोई भाई, तो कर्म डिसाइड करेगा आपका ना, ठीक है। <clears throat> देखिए रिजल्ट आपके हाथ में नहीं है, आपके हाथ में अगर एक चीज़ है तो वो है आपकी मेहनत। बस आप मेहनत ईमानदारी से करिए, तब जाके आपका रिजल्ट आएगा। ऐसा नहीं कि क्लास में बैठे हो और सोच रहे हो कि अरे यार फलाना का मैसेज आया होगा, वो हमारा इंतज़ार कर रही होगी। कुछ बच्चे तो इस टेंशन में हैं कि साला चौदह फरवरी को भी पेपर है। हाँ, एक बच्चा मेरे को कल मैसेज कर रहा है, कह रहा है सर चौदह फरवरी वाला पेपर वह टलेगा क्या? हम कहे कहाँ है भैया? कह रहा सर, कह रहा है सर उस दिन हम बिजी हैं। हम कहे घबराओ नहीं पंद्रह, हम कहे घबराओ नहीं, पंद्रह वाले को जो ब्रेकअप डे होता है ना वो तुम्हारा बोर्ड कर देगा। तो ऐसी ऐसी मतलब क्या बताएं, कहाँ से आते हैं ऐसे नमूने। खैर आगे बात करेंगे, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, देखिए हर व्यक्ति का अपना जीवन है, हर व्यक्ति को मनोरंजन चाहिए, ठीक है। आगे देखेंगे। <clears throat> देखिए तो इन दोनों को क्या हो रहा है, रिटायर पार्टनर और डेथ पार्टनर को क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो इसका मतलब इनका कैपिटल क्या होगा, इनका कैपिटल क्या हो जाएगा बेटा, इनको पैसा दिया जाएगा ना, तो इनको कैपिटल को हम लोग क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। और जो पार्टनर, जिन पार्टनर को गेन हो रहा है, अच्छा सवाल ये उठता है कि सर गेन किसको होगा, गेन किसको होगा, तो मैं आपको बताऊं, जो आपके रिमेनिंग पार्टनर जो अभी भी बचे हैं, जो आपके क्या हैं रिमेनिंग पार्टनर जो क्या हुए हैं, बचे हैं, तो इनकी कैपिटल को क्या कर दिया जाएगा बेटा, क्योंकि पैसा तो इन्हीं से लेना है ना, तो इनकी कैपिटल को क्या कर देंगे हम, डेबिट कर देंगे। यानी हमारी एंट्री क्या होगी, ध्यान दीजिएगा, हम नगद में पैसा वैसा नहीं देंगे, पहले बता रहे हैं। कुछ लोगों के दिमाग में आएगा sir goodwill account debit to cash कर दो, ऐसा मत करिएगा, यहाँ पे goodwill account debit to cash नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई गुडविल लाई नहीं जा रही है, बल्कि हमारे पास से जा रही है। तो हम अपने कैपिटल से उसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, और उसकी कैपिटल में क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, और कहेंगे लो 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 गुडविल हो गई, यही करेंगे। यानी हमारी एंट्री क्या होगी बेटा, gaining partner capital account debit to remaining partner, नहीं नहीं नहीं, नहीं रिटायरिंग पार्टनर, रिटायरिंग या फिर ठीक है डेथ पार्टनर कैपिटल Account. हे महादेव, हो गया बेटा, सवाल कर लिया जाए, बस एक एंट्री वैल्यूएशन में होता है, जो तीन बटा पैंसठ करते हो, ये सब, ये जो है ना मंथ का कैलकुलेशन करते हो, वो सब होता है बेटा। हो गया बेटा, कोनो दिक्कत? अब आगे एंट्री क्वेश्चन देखते हैं। अब जैसे मान लीजिए यही पार्टनर थे, ए थे, बी थे, सी थे, ठीक है, सी रिटायर हो गया, सी क्या हो गया, रिटायर हो गया, इनका पीएसआर था थ्री टू वन। अच्छा, फर्म का जो गुडविल है, फर्म गुडविल, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, या तो आपको गुडविल दी रहेगी किसके नाम से, फर्म के नाम से, या तो आपको उसके पार्टनर के शेयर की गुडविल दी रहेगी। दो चीज़ें। अगर फर्म गुडविल है तो सबसे पहले आपको उस पार्टनर का गुडविल निकालना पड़ेगा, और अगर शेयर गुडविल है तब तो कोनो टेंशन ही नहीं है। अगर क्वेश्चन कहे कि firm goodwill is rupees two lakh, क्या बोला मैंने, firm goodwill is rupees two lakh, इसका मतलब ये अभी उसका नहीं है, ये सबका है। और किसका निकालना है? जो गया या जो जा चुका है, है ना। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, फर्म गुडविल। तो मान लीजिए फर्म गुडविल आपकी है साठ हज़ार, काटने में आसानी होगा ना, काहे परेशान हो, ठीक है, ठीक है। तो अब ये फर्म गुडविल है, और फर्म का मतलब मैंने क्या बताया था, collection of partner. Collection of partner मतलब इसमें किसका हिस्सा है, ए का भी है, बी का भी है, और किसका है, सी का है। और आपको निकालना किसका है, किसका निकालना है, सी का ना। तो आओ सी का हिस्सा पता करो। तो सी का हिस्सा क्या है, C share goodwill, C share goodwill यानी साठ हजार गुणे एक बटा छः, काटेंगे कितना आ गया, दस हजार। ठीक है बेटा, कितना, दस हजार। इसका मतलब कि दस हजार सी को मिलेगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि अब ये दस हजार कहाँ से बटोरा जाए। तो मैंने क्या कहा, जो पार्टनर गेन करेंगे, और गेन कौन कर रहा है, बी और सी, ए सॉरी ए और बी, केस वन ही लेते हैं। तो जो पुराना हिस्सा होता है वही इनका गेनिंग रेशियो हो जाता है ना। तो यानी कहने का मतलब है कि सी का कैपिटल क्या हो जाएगा, क्रेडिट, यानी सी कैपिटल Account कितने से, दस हजार से। लेकिन सवाल ये उठता है कि ए से कितना ले लें और बी से कितना ले लें। अरे मालिक, ये जो दस हजार आया है, इस दस हजार को इनके गेनिंग रेशियो में दो ना, कौन देगा, जो जितना गेन करेगा। तो किसने कितना गेन किया, ए, ए गेन कर रहा है कितना, थ्री अपॉन फाइव, और बी गेन कितना कर रहा है, टू अपॉन फाइव। ये गेनिंग रेशियो से मैंने पता कर लिया है। तो कितना आएगा, छः हज़ार और चार हज़ार। यानी यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, A capital, A capital account debit कितने से, छः हज़ार से, और बी कैपिटल कितने से, चार हज़ार से। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर एक बात बताओ, मान लीजिए खाली ए ही पूरा का पूरा गेन करता। भैया अगर पूरा पूरा मलाई तुम खाओगे तो पैसा देगा कौन, तुम ही दोगे। समझ में आया? ठीक, ए टू सी हो जाएगा। जैसे क्या होता है, पहले क्या होता था, जब मेरे पास पैसे नहीं होते थे, जैसे चार पांच लोग हैं तो मान लीजिए <clears throat> मैं गया, सबने कहा कि यार हम खाएंगे हम खाएंगे, मान लो हमारे पास पैसे नहीं रहते थे, हम उस समय कुछ ऑर्डर नहीं करते थे। कारण क्या है कि अगर हम कुछ ऑर्डर किए तो साला पैसा देना पड़ जाएगा, और अगर ऑर्डर नहीं किए हैं तो पैसा नहीं देंगे। <laughs> ये वाला कॉन्सेप्ट अपनाते थे हम, क्योंकि अगर हमने पाँच रुपए का भी कुछ ऑर्डर किया, पैसा फिर हमको देना पड़ जाएगा पूरा बराबर बराबर। यही बदे रहा है भाई हम बाद में खा ले।
ठीक है, समझ में आ गया बेटा। तो ये आपका जर्नल एंट्री रिलेटेड टू क्या हो गया, गुडविल हो गया। अब देखो अगला कॉन्सेप्ट देखो ध्यान से। अब अगला कॉन्सेप्ट में आपका क्या है, ध्यान देंगे। अगले कॉन्सेप्ट में देखो, आ, क्या क्या सेम है, रीवैल्यूएशन सेम है, पार्टनर कैपिटल Account क्या है, सेम है, वर्कमैन कंपनसेशन सारा सेम है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन सारा सेम है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड क्या है, सारा सेम है। अब सिर्फ एक बाकी है एडजस्टमेंट। ठीक है, क्या बाकी है, एडजस्टमेंट बाकी है। और एडजस्टमेंट से पहले हमको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि जो रिटायर पार्टनर हो रहा है उसका शेयर हम कैसे फाइंड आउट करें, यानी उसका लोन Account हम कैसे सेटल करें। ये हम अब नहीं, अगली वाली क्लास में क्या करेंगे, समझेंगे। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। आपको सिर्फ करना क्या है, ध्यान से सुनिए, होमवर्क सुन लीजिए। इससे जितना भी टॉपिक मैंने आप डिस्कस किया है, ये सारे टॉपिक का आप क्वेश्चन लगाइए बेटा, ईमानदारी से लगाइए। नहीं तो एक चीज़ जानिए, अब अगर अब नहीं लगाए तो अब कुछ नहीं कर पाओगे, जान लो। बस कुछ गिनती के दिन बचे हैं, गिनती के। आप ये जानो, जो इकाई, जो आंकड़ा तीन दिन में चल, तीन तिहाई में चलता था, अब दहाई में चल रहा है। दहाई का मतलब क्या है कि बस ज़्यादा से ज़्यादा कई दिन बाकी होगा, बीस बाईस दिन बाकी होगा। समझ लीजिए बेटा, अभी बाकी सब्जेक्ट भी तो पढ़ना है। हम इस पूरे Account को पाँच जनवरी, पाँच फरवरी से पहले पहले ख़त्म कर देंगे। उसके बाद भैया तोरे सबे मुक्त हा, जाए के जौन मन का है तौन पढ़ा। हाँ, आपको कोई समस्या रहेगी तो वो हम बताते रहेंगे। और पाँच फरवरी के बाद सिर्फ हम एक काम करेंगे, सैम्पल पेपर सॉल्व कराएंगे। सिर्फ सैम्पल पेपर जो बच्चे यहाँ पे रहेंगे, सिर्फ सैम्पल पेपर, बाकी कुछ नया नहीं। समझ में आ गया बेटा? ताकि हमारे पास सब कुछ क्या रहे, तैयार रहे हमारा। देखो अभी देखो, इसके बाद हमारे पास, इसके बाद तो कुछ करना ही नहीं। इसके बाद आपके पास, अ, ड-, मान के चलिए दो, दो दिन के अंदर अंदर हमारा रिटायर, ये डेथ खत्म हो जाएगा, रिटायरमेंट डेथ खत्म हो जाएगा। एक दिन लगेगा डिसोल्यूशन समझाने में, एक दिन ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन करा देंगे, दो दिन में डिसोल्यूशन खत्म। फिर उसके बाद बारी आती है आपकी कंपनी की। तो कंपनी में एक दिन में सारा थ्योरी कंप्लीट करेंगे, एक दिन में सारी जर्नल एंट्री कॉन्सेप्ट क-, करेंगे, और जर्नल एंट्री इक्विटी शेयर की, प्रेफरेंस शेयर की और डेबेंचर की, क्योंकि सब में सेम ही है, बस अंतर क्या है, जहाँ जहाँ इक्विटी है वहाँ वहाँ प्रेफरेंस है, जहाँ जहाँ प्रेफरेंस है वहाँ वहाँ डेबेंचर है, बस कुछ अंतर नहीं है। रिडम्पशन में चेंज आएगा, वो हम आपको बता देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद बैलेंस शीट, फिर कैश फ्लो स्टेटमेंट, फिर रेशियो, और फिर ओकरे बाद जय श्री राम, जा भैया मुक्त। अरे यार फिर वही बात।
हाँ। बेटा आज स्पीड पकड़े हो, बस कल देखो। चलो अब इसके आगे कल मिलते हैं। जय महाकाल।